हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो चलिए हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो आज मैं यूज़ करने वाली हूँ सूट के बचे हुए पीस का। तो सूट में से या ब्लाउज़ में से जो हमारे पास बचे हुए पीसेस हैं उसका यूज़ करके आप बहुत ही सुंदर चीज़ बना सकते हैं और वो भी फ्री में। तो कोई ज़िप नहीं लगाएंगे, बहुत ही सिंपल और ईजी तरीके से हम इसे बहुत जल्दी बनाने वाले हैं। तो चलिए हम इसे बनाना सीखते हैं। लिए हैं तो ऊपर नीचे राइस बैग, ऊपर कपड़ा और नीचे लाइनिंग का कपड़ा। इसके मेज़रमेंट बता देती हूँ मैं आपको, यह है टेन इंच और ऐसे है ये सिक्स इंच। अब हमें क्या करना है, कोई भी एक पीस इसमें से लेके हम पहले इसे शेप दे देंगे। तो यहाँ से हमें लेना है ऊपर की तरफ से, यहाँ पे मैंने निशान लगा लिया टू पॉइंट फाइव इंच का, और यहाँ पे हमें ऊपर की तरफ से यहाँ से निशान लगाना है। तो ये निशान मैंने लगाया है टू इंच पे। अब इन दोनों निशानों को आपको आपस में मिला देना है। ये मैंने मिला लिया और यहाँ से ऊपर की तरफ से देखिए जहाँ हमारा कॉर्नर है, यहाँ से आपको हल्की सी से राउंड शेप दे देनी है। तो ये हमने दे दी राउंड शेप, तो हमारी शेप आ गई। बस हम इसे इसी शेप में कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसके ऊपर रखना है नीचे राइस बैग, फिर लाइनिंग, फिर हमने जिस पे शेप दी है और आपको इस पे सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने से पहले पिनअप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि पिनअप करने से बहुत अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। तो अब हम इस पे सिलाई लगा लेते हैं। तो थोड़ा सा आपको छोड़ना है जहाँ से हम इसे सीधा करेंगे और पूरा यहाँ से देखिए यहाँ तक सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद ये जो एक्स्ट्रा है इसे भी इसी शेप में कट कर लेना है और छोटे-छोटे नोचेस लगा देने हैं राउंड शेप में। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। तो सीधा करके इसे अच्छे से फ्लैट बिछा लिया मैंने। उसके बाद नीचे की तरफ से आपको फोल्ड कर लेना है और पूरे पे टॉप स्टिच लगा लेना है। ये हमारा रेडी हो गया। ऐसा ही हमें एक और पीस रेडी करना है। तो सेम मेथड से मैंने दो पीसेस रेडी किए हैं। अब हमें क्या करना है, हम इन्हें आपस में जॉइन करते हैं। तो टू पीसेस हैं, इसे इसके ऊपर रखना है। ऊपर रखने के बाद यहाँ से आपको निशान लगाना है three by one fourth inch पे, थ्री इंच से टू पॉइंट ज़्यादा। उसके बाद यहाँ से टोटल आपको निशान लगाना है फोर इंच पे, दोनों तरफ से बराबर छोड़ते हुए, ये देखिए। और उसके बाद हमें ऊपर की तरफ इस पे निशान लगाना है। ये three by one fourth inch है और ये है हमारा फोर इंच। और उसके बाद अब हम यहाँ से ऊपर की तरफ निशान लगाएंगे। ये निशान हमें लगाना है थ्री इंच पे। तो दोनों तरफ से हम थ्री इंच पे निशान लगा लेंगे। ये हमने निशान लगा लिया। अब जो हमने निशान लगाया है उसी निशान के ऊपर आप सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारी सिलाई लग गई। अब इसे इस तरीके से आपको फोल्ड कर देना है। तो एक फ्लैप इस तरफ फोल्ड होगा और एक फ्लैप इस तरफ फोल्ड होगा और ये हमारा ट्रिपल पॉकेट वाला बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ऊपर वाले कॉर्नर पे यहाँ पे सिलाई लगानी है अलग-अलग, ऊपर की तरफ अलग यहाँ पे, और फिर इसे पलटते हुए दूसरी तरफ को नीचे की तरफ अलग, यहाँ पे देखिए। तो हम चारों कॉर्नर्स पे इस पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने सिलाई लगा ली देखिए अलग अलग। अब हम इसमें लगाएंगे बटन एंड क्लोजर के लिए। टिच बटन मैं यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो वेलक्रो भी यूज़ कर सकते हैं। तो नॉर्मल टिच बटन मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे हम इसे लगाएंगे और एक हम इसके लगाएंगे यहाँ पे बंद होने के लिए। तो दोनों तरफ हमें लगाना है, दोनों फ्लैप पे, एक इस तरफ और एक इस तरफ। ये मैंने लगा लिए तो ये हमारा बैग बन के, पाउच बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो कार्ड्स वगैरह रखने के लिए, पैसे वगैरह रखने के लिए, कॉइन्स वगैरह रखने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको इसमें कार्ड्स वगैरह डाल के दिखाती हूँ। तो दो और तीन पॉकेट्स हमारी इसमें बनती हैं। तो मैं आपको रख के दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से कार्ड्स वगैरह रखने के लिए एक पॉकेट, एक पॉकेट हमारी पीछे की तरफ हो गई। तो पैसे, कार्ड कुछ भी आप रख सकते हैं, कॉइन्स वगैरह, और एक छोटी डॉक्यूमेंट्स वगैरह, छोटा मोटा सामान रखने के लिए बीच में पॉकेट हो गई। तो देखिए बचा हुआ सूट का कपड़ा था, कोई भी पैसे नहीं लगे, फ्री में बनाया और कितना अच्छा हमारा पाउच बन के देखिए रेडी हो गया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.